आज का सूस्कार कार्मन शडी सब 84 लाक योनियों में गुमाने वाला आवा घमन कराने वाला अज्यानता वाला कार्मन शरीर है और यही मुक्ष जड़ है इस जड़ पे जो व्यक्ति केंद्रित कर लेता है क्योंकि रूट कौज बोलते है कि वाट इस रूट कौज अग्दा एनी एनी मेटर तो हमारा सुक दुक और हमारे को बंधन मुक्ति का जो रूट कौज है वो कार्मन शरीर है जिसको कोई अग्यानता कहता है कोई लिंक शरीर कहता है कोई खौजल बोली कहता है यह जो है चतु इसपर्शी पुद्गलों का बना हुआ है ग्यानावनिय दशनावनिय वेदिय अमोनिय आईश नाम गौत अंतरा यह जो चार घादी और चार जो अगाती कर्मों का 148 उसकी उत्तर प्रक्रतियों का यह चिठा है पुकुत प्रतियों का यह गोदाम है और वो 148 उत्तर प्रक्रतिया इकटी होती रहती है और वो कहना चीए जड़ती रहती है और जन जन्मानतर के अंदर जाती रहती जो लोग शाश्वत सुख को प्राप्त करना चाहते हैं उनको जो इस कार्मन सरी को संपूर गूप से दोना है इसकी दोनाई करनी है और इसकी दोनाई है मनुश्य जीवन में हो सकती है जब इतनी बात बताई जाती है तो अगर आप शाश्वत सुख की लिव लगाना चाहते हो तो आपको अग्यानता का नाश करना है अग्यानता का नास ही सच्चा नाश है अग्यानता का त्याग ही सच्चा त्याग है अग्यानता को छोड़ना ही सच्चा पुर्शात है रियल पुर्शात की हम बात करें तो वो अग्यानता को छोड़ना अग्यानता को समाप्त करना वो रियल पुर्शात है तो जब ये रियल पुर्शात हो जाता है तो आपको अपने अस्तित्तों की जानकरी हो जाता है